नमस्कार स्वागत है सभी आंगनबारी बेहनों का आज के इस नए वीडियो में मैरी तेश कुमार आज आप सभी आंगनबारी सेवकाओं को बताने वाला हूं कि ICDS विभाग के तरफ से एक नया पत्र जारी किया गया है जिस पत्र में THR बितरन है तो कुछ नए निर्देश दिये गया है जैसे कि इस बार जो जनवरी महिने का THR बितरन करना है वो किस प्रकार से करना है साथ ही साथ जो 3-6 वर्स के बच्चे हैं उनको THR बितरन करना है या नहीं करना है और इसका जो डेट है वो कब तक निर्धारित किया गया है आज आप सभी आंगनबारी सेवकाओं को इसी के बारे में जनकारी मिलने वाली है तो आज की ये वीडियो सभी आंगनबारी सेवकाओं के लिए काफी यूजफूल होने वाली है इसलिए आप लोग इस इस प्रकार से नई नई वीडियोज लेके आते रहें और जीन आंगनबरी सेविकाओं ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद औल का बटन जरूर सेलेक्ट कर ले ता 121-2022 यानि कल साम को ही इस लेटर को जारी किया गया है इसकी संची का संखे आप यहाँ पर देख पाएंगे 182 इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक ICDS और सभी जीला प्रोग्राम पदादिकारी सभी बाल विकास पर्योजना पदादिकारी को यह लेटर जारी किया देख सकते हैं कि आगनवारी केंदरो पर माह जनवारी 2022 का टेक होम राशन का बितरन टोकन परनाली के माध्यम से करने के संबद में तो इस बार भी जनवारी मन्थ में भी आपको टोकन परनाली के माध्यम से ही ठीचर बितरन करने हैं और इस वीडियो में आपको नीचे बत के समन्ध में कहना है कि राज्य के सभी आंगनवाडी केंद्रों पर टोकन पर नाली के माध्यम से बित्रन किया जा रहा है। आंगनवारी केंदरोपर माह जनवारी 2022 का टेखोम राशन तोकन या कूपन सत्यापन के पस्चात दिनांक यहाँ पे आप लोग दिनांक को ध्यान से देखियेगा और इसको याद रखियेगा 14.1.2022 से लेकर 31.1.2022 तक पोसहार वितरन किया जाना है अता सभी महिला परवेक्षिकाओं या सेविकाओं को निदेशित करें कि 3-6 वर्ष स्कूल पूर्व सिक्षा पराप्त करें लाभुकों को छोर कर सेस लाभुकों को टोकन या कूपन परनाली के सत्यापन के माध्यम से ही समयवद निर्वाध रूप से टेखोम राशन वितरन करना सुनिचित किया जाए यानि कि इस बार भी आपको 3-6 वर्ष के जो बच्चे है उनका टोकन सत्यापन नहीं करना है और उनको THR वितरन नहीं करना है यानि पिछले मन्त भी हम लोगों ने 3-6 वर्ष के बच्चों का टोकन सत्यापन नहीं किया था इस मन्त को टोकन सत्य सत्यापन तीन से छे वर्ष के बच्चों का नहीं करना है तो इस परकार से आप लोग देख सकते हैं कि ICTS विभाग के तरफ से जन्वारी मन्त में किस परकार से THR वित्रन करना है उसके लिए यहाँ पे पत्र जारी हो चुका है यानि कहने का मतलब है कि 14.1.2022 से लेकर 31.1.2022 तक यानि कौल से ही जो THR वित्रन करना है वो कूपन या टोकन सत्यापन करने के पस्चाथ ही आपको इस महिने का राशन वित्रन करना है तो उमीद करता हूँ कि आप सभी आगनबारी बहनों को मालूम चल गया होगा कि जनौवरी महिने में किस परकार से THR वित्रन करना है तो आज के इस वीडियो में फिलाल इतना ही आप सभी आगनबारी बहनों को ये वीडियो कैसा लगा वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को जादा से जादा सियर करें तो मिलते हैं फिर किसी नई टॉपिक, नई जनकाडी के साथ तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद